Chapter 15 interjection the mood showing word. यहाँ पे आपको बता रहे हैं कि मूड को शो करने वाले वर्ड्स यहाँ पे पढ़ाए जाएँगे, जिनको कि हम इंटरजेक्शन कहते हैं। Interjection is a mood showing word in a sentence. It express the happy, sad, angry और surprised mood of the subject. ये बता रहे हैं कि इंटरजेक्शन क्या होता है कि वो मूड को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, कि इंसान मतलब जो भी इन, किसी भी पर्सन, प्लेस, मतलब पर्सन के बारे में दिखाया जा रहा है कि हाँ वो कैसा रिएक्ट कर रहा है, उसके रिएक्शंस के बारे में इस चैप्टर में आपको बता रहे हैं। तो वो जो है वो आपको बताता है कि वो मतलब उसका कैसा मूड है। उस मूड को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इंटरजेक्शंस यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे हम कभी बहुत हैप्पी हैं, बहुत सैड हैं, बहुत एंग्री हैं या बहुत सरप्राइज्ड हो गए हैं, तो ये सारी फीलिंग्स जब हमारे अंदर आती हैं तो हम मतलब जब हम अपने वर्ड सेंटेंस में लिखेंगे तो हम उसमें इंटरजेक्शन का यूज़ करते हैं। और इंटरजेक्शंस के साथ सबसे मेनली चीज़ मैं बता दूँ कि उसमें हम एक्सक्लेमेटरी मार्क लगाते हैं, ठीक है। इंटरजेक्शन के साथ हमेशा एक्सक्लेमेटरी मार्क होता है। अब इंटरजेक्शंस क्या-क्या होते हैं वो आप देख लो। अलास, बो, ब्रावो, हुर्रे, ये देखो यहाँ पे फीलिंग्स भी बता रही हैं कि ग्रीफ है, कंटेम्प्ट है, फिर एप्रिसिएशन है, फिर जॉय है। ये इंटरजेक्शन से और ये फीलिंग को मतलब एक्सप्रेस कर रहा है। ओप्स, ओ, वाओ, ये पी, ये सारी चीज़ें हमें ये दिखा रही हैं कि हाँ जब हम ऐसा फील कर रहे हैं तो हमारे मुँह से ये ऐसा हम इंटरजेक्शन ऐसे ही मूड शोइंग वर्ड्स ऐसे इंटरजेक्शंस का यूज़ करेंगे। जैसे कि आप एग्जाम्पल देखो, Hurray he got the first prize, ठीक है। जब किसी की खुशी के बारे में एक्सप्रेस कर रहे हैं कि हाँ वो बहुत खुश है, मतलब जीत गए, ये हुर्रे बोलते हैं ना, तो हम वो फर्स्ट प्राइज़ के बारे में इसमें बताया जा रहा है, तो हम हुर्रे एक्सप्रेस कर रहे हैं। फिर oops I slipped the juice, मतलब जो है ये बता रहे हैं कि हाँ मतलब मेरे से गलती हो गई यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर एक छोटी सी हमसे गलती हो गई इसलिए हमने ऊप्स कर दिया, ठीक है। Bravo you won the match, हम किसी को अप्रिशिएट रेस, तो हम किसी को अप्रिशिएट कर रहे हैं कि वाओ बढ़िया है, तुमने तो रेस जीत ली, ठीक है। Wow it is a beautiful drawing, हम किसी को मतलब जैसे कभी कभी कोई टीचर किसी की ड्राइंग देख के कहती नहीं वाओ बहुत सुंदर बनाया है तुमने, वाओ तुम्हारी राइटिंग बहुत अच्छी है, तो इस तरह बोलते हैं ना हम लोग। तो वाओ वर्ड क्या कर रहे हैं कि वो बता रहा है कि मतलब, मतलब कितना बढ़िया है, वंडर, ये तो बड़ी मज़ेदार बात है। फिर yippee we are going on picnic, ये हमारी मतलब कह सकते हो आप कि, अ, हमारी उत्साह को दिखा रहा है एक तरीके से कि अरे हम कितने एक्साइटेड हैं, हम्म, हमें यिप्पी, हमें चलना है पिकनिक। तो ये हमारी फीलिंग्स को बता रहा है, जो कि हम कह सकते हैं कि इंटरजेक्शन है और ये हमारे मूड शोइंग वर्ड है। इंटरजेक्शन हमारे मूड शोइंग वर्ड होते हैं, ये हमारे चेह-, मतलब हमारे एक्सप्रेशंस को, अ, डिस्क्राइब करते हैं कि ये हम कैसे एक्सप्रेशंस दे, मतलब कि हम कैसे अपने मूड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ओके क्लास, अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है आप मुझसे गूगल मीट पर इस क्वेश्चन को पूछ लीजिएगा।